हेलो फ्रेंड्स, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज का हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं 1 से लेकर 15 जुलाई तक के छत्तीसगढ़ के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पर। आज का वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन है। CGPSC e-pathshala का एक half yearly current affair paid notes available हो चुका है। जनवरी से लेकर के जून 2020 तक का एक half yearly current affair notes available हो चुका है। जिस किसी को भी चाहिए वो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए समझिएगा, कोल इंडिया 2019-20, कोल इंडिया 2019-20, कोल इंडिया के द्वारा आपके कोल इंडिया की सब्सिडरी कंपनीज के द्वारा पिछले वित्तीय वर्ष में जो कोयले का उत्पादन किया गया उसका एक डाटा जारी किया गया है। पिछले वित्तीय वर्ष में मतलब वित्तीय वर्ष 2019-20, ठीक है, अप्रैल 2019 से लेकर के मार्च 2020, ठीक, 2019-20 में जो आपके कोल इंडिया की जो सब्सिडरी कंपनीज है, यानी कोल इंडिया के अंतर्गत जो आने वाली कंपनियां हैं उनके द्वारा जो कोयले का उत्पादन किया गया तो उसका एक डाटा जारी किया गया है। देखिए समझिएगा, तो इस कोयले के उत्पादन अप्रैल 2019 से लेकर के मार्च 2020, देखिए यहाँ कॉलम बना हुआ है, यहाँ है स्थान, इसकी कोल इंडिया के अंतर्गत आने वाली कंपनी, ये जो कंपनीज है वो किस राज्य में आपका उत्खनन कार्य करती है कोयले का, और उत्पादन है आपका मिलियन टन में। देखिए इस वित्तीय वर्ष 2019-20 में जो हमारे छत्तीसगढ़ में जो कोयले की उत्खनन कंपनी करने वाली जो कंपनी है SECL, South East Coalfield Limited, जिसका मुख्यालय है आपके बिलासपुर में, ठीक है, तो इस साउथ ईस्ट कोलफील्ड लिमिटेड जो कि छत्तीसगढ़ में कोयले का उत्खनन करती है वो इस वित्तीय वर्ष 2019-20 में आपके सर्वाधिक कोयले का उत्खनन करी, आपका 150.55 मिलियन टन कोयले का उत्पादन किया गया, ठीक है। आपके SECL के द्वारा छत्तीसगढ़ से आपका 150.55 मिलियन टन कोयले का उत्खनन किया गया। इस 150.55 मिलियन टन कोयले के उत्पादन के साथ हमारा जो छत्तीसगढ़ है वो देश में कोयले के उत्पादन में आपका नंबर 1 पोजीशन पे आ चुका है, ठीक है। पिछले वित्तीय वर्ष तक आपका झारखंड नंबर 1 पर था, लेकिन इस आपके ये जो पिछला वित्तीय वर्ष है यानी 2019-20, इस 2019-20 में हमारा छत्तीसगढ़ जो है वो कोयले के उत्पादन में अग्रणी राज्य बन गया है, ठीक है। वैसे ही सेकंड पोजीशन पे है आपका उड़ीसा। उड़ीसा जहां पर उत्खनन करती है आपकी कंपनी MCL। MCL मतलब महानदी कोलफील्ड लिमिटेड। महानदी जो कि हमारे छत्तीसगढ़ से होते हुए बहती है और आपके उड़ीसा में बहते हुए वो आपके बंगाली खाड़ी में जाकर के विसर्जित होती है। तो जो उड़ीसा राज्य में जो महानदी बहती है तो उसके आसपास के क्षेत्रों में जो उत्खनन कार्य करती है उस कंपनी का नाम है आपका महानदी कोलफील्ड लिमिटेड। तो महानदी कोलफील्ड लिमिटेड जो कि उड़ीसा में उत्खनन का कार्य करती है, इसके द्वारा 140.36 मिलियन टन, 140.36 मिलियन टन कोयले का उत्पादन किया गया। इस 140.36 मिलियन टन कोयले के उत्पादन के साथ MCL second position पे है।
ठीक है। देखिए तीसरे नंबर पर है आपका NCL। NCL मतलब नॉर्थर्न कोल फील्ड लिमिटेड, ठीक है। नॉर्थर्न यानी उत्तरी कोल फील्ड लिमिटेड, जो कि आपका मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों राज्यों में कोयले का उत्खनन करती है, ठीक है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों राज्यों में कोयले का उत्खनन करती है। इसके द्वारा इस वित्तीय वर्ष 2019-20 में 108.05 मिलियन टन कोयले का उत्पादन किया गया। इसके साथ आपका NCL Madhya Pradesh और उत्तर प्रदेश ये आपके तीसरे स्थान पर है। चौथे नंबर पर है आपका झारखंड, ठीक है। चौथे नंबर पर है झारखंड। झारखंड में उत्खनन करने वाली कंपनी है आपका CCL यानी सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड। इसके द्वारा इस वर्ष मात्र 66.89 यानी 66.89 मिलियन टन कोयले का उत्पादन किया गया, ठीक है। तो पहले नंबर पर है छत्तीसगढ़, यानी अगर हम राज्यों की बात ना करें और कोल इंडिया की सब्सिडरी कंपनीज की बात करें तो पहले नंबर पर है आपका SECL south east coalfield limited, दूसरे नंबर पर है MCL Mahanadi coalfield limited, तीसरे नंबर पर है आपका NCL northern coalfield limited और चौथे नंबर पर है आपका CCL यानी central coalfield limited. Coal India के द्वारा देखिए यहां तो मैंने केवल 4 सब्सिडरीज कंपनी के नाम लिखे, इसके अलावा भी बहुत सारी कंपनी है, ठीक है। अगर पूरी कंपनियों का अगर हम देखें तो कोल इंडिया के द्वारा इस वित्तीय वर्ष 2019-20 में आपका 602.14, ठीक है, 602.14, 602.14 मिलियन टन कोयले का उत्पादन किया गया वित्तीय वर्ष 2019-20 में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए नेक्स्ट है आपका रायगढ़ यूनिवर्सिटी। रायगढ़ यूनिवर्सिटी हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा आपका रायगढ़ जिला में एक यूनिवर्सिटी खोले जाने की घोषणा की गई है। इसके संबंध में, इस यूनिवर्सिटी के संबंध पे आपका राजपत्र में भी जारी कर दिया गया है। ये जो आपका रायगढ़ यूनिवर्सिटी है इसे नाम दिया जाएगा आपका स्वर्गीय नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय, ठीक है। स्वर्गीय नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय इस आपके यूनिवर्सिटी को नाम दिया जाएगा। देखिए ये जो आपका यूनिवर्सिटी है, ये यूनिवर्सिटी आपके अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी से अलग करके इस यूनिवर्सिटी को बनाया जा रहा है। जो आपका अटल बिहारी वाजपेयी जो यूनिवर्सिटी है यानी बिलासपुर विश्वविद्यालय, ये जो आपका अटल बिहारी वाजपेयी जो यूनिवर्सिटी है इसे बिलासपुर विश्वविद्यालय के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो बिलासपुर विश्वविद्यालय है या जो आपका अटल बिहारी वाजपेयी जो आपका यूनिवर्सिटी है, इस यूनिवर्सिटी से अलग करके आपका रायगढ़ यूनिवर्सिटी या आपका स्वर्गीय नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है, ठीक है। देखिए ध्यान समझिएगा, अभी वर्तमान में ये जो आपका बिलासपुर यूनिवर्सिटी है, इस बिलासपुर यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आपके 190 महाविद्यालय, 190 महाविद्यालय जिसमें लगभग आपका 1.20 लाख छात्र इसके अंतर्गत अध्ययनरत है, ठीक है। वर्तमान में ये हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है। सर्वाधिक महाविद्यालयों की संख्या और सर्वाधिक छात्रों की संख्या के साथ ये आपका जो बिलासपुर विश्वविद्यालय है ये वर्तमान में हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है, ठीक है। इस आपके बिलासपुर विश्वविद्यालय के अंतर्गत आपके बिलासपुर जिला, कोरबा जिला, रायगढ़ जिला और जांजगीर चांपा जिला, इन 4 जिले के महाविद्यालय आते हैं।
लेकिन ध्यान दीजिएगा कि ये जैसे ही आपका रायगढ़ यूनिवर्सिटी आपका बन जाएगा, इसे खोला जाएगा, वैसे ही ये रायगढ़ यूनिवर्सिटी के अंतर्गत इस 190 महाविद्यालय में से 102 महाविद्यालय इस रायगढ़ यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आ जाएंगे और ये इसके अंतर्गत आपका रायगढ़ जिला और आपका जांजगीर चांपा जिला, इन दो जिले के महाविद्यालय आ रहे हैं। ठीक है, तो 102 महाविद्यालय जो है इस रायगढ़ यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आएंगे। तो इसके पश्चात ये जो रायगढ़ यूनिवर्सिटी है ये हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा यूनिवर्सिटी बन जाएगा। अभी तो 190 महाविद्यालय के साथ जो है आपका बिलासपुर यूनिवर्सिटी आपका छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा यूनिवर्सिटी है, लेकिन अगर रायगढ़ यूनिवर्सिटी बनता है तो रायगढ़ यूनिवर्सिटी के बनने के पश्चात 100 महाविद्यालयों की संख्या के साथ ये रायगढ़ यूनिवर्सिटी हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा यूनिवर्सिटी यानी यानी विश्वविद्यालय बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका एथेनॉल प्लांट। एथेनॉल प्लांट, जहां ये जो एथेनॉल प्लांट है इससे चावल से एथेनॉल का निर्माण, सॉरी धान से एथेनॉल का निर्माण किया जाता है। एथेनॉल प्लांट में आपका धान का उपयोग करके एथेनॉल एक प्रकार का ईंधन है, एथेनॉल का निर्माण किया जाता है। तो केंद्र सरकार के द्वारा हमारे प्रदेश में 6 जिलों में एथेनॉल प्लांट को मंजूरी मिल गई है। देखिए हमारे प्रदेश में एथेनॉल प्लांट क्यों बनाया जा रहा है? एथेनॉल क्योंकि जो हमारा छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ में जो आपकी धान की जो पैदावार है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होती है। धान की पैदावार के साथ जो हमारी छत्तीसगढ़ सरकार है वो धान की खरीदी भी करती है। धान की सरप्लस खरीदी होती है। सरप्लस मतलब जितना हमारे प्रदेश को धान से चावल बनने के पश्चात जितनी आवश्यकता है उसके बावजूद भी काफ़ी धान बच जाता है, तो उस धान का उपयोग करके एथेनॉल का निर्माण किया जाएगा। एथेनॉल एक प्रकार का ईंधन है, ठीक है, तो धान का प्रयोग करके, सरप्लस धान का प्रयोग करके आपके एथेनॉल के निर्माण करने के लिए 6 जिलों में, ठीक है, प्रदेश के 6 जिलों में एथेनॉल प्लांट खोले जाने की मंजूरी केंद्र सरकार के द्वारा मिल गई है। इन 6 जिलों में एक है दुर्ग, दूसरा है बिलासपुर, तीसरा है रायपुर, ठीक है, तीन सबसे बड़े आपके शहर, और चौथे नंबर पर है आपका बलौदा बाजार, पांचवें नंबर पर है बालोद और छठवें नंबर पर है आपका जांजगीर चांपा। देखिए 6 जिले कौन कौन से हैं? दुर्ग, बिलासपुर और आपका रायपुर, बलौदा बाजार, बालोद और जांजगीर चांपा। ये ऐसे जिले हैं जहां पर आपका जो चावल का भंडारण गृह है वो भी, यानी जो आपका धान का जो भंडारण गृह है ये भी यहाँ पर सर्वाधिक है, होता है। ठीक है, तो यहाँ छत्तीसगढ़ में तो आपका धान का जो आपका खरीदी जो है वो सरप्लस जाता है, और धान की खरीदी के साथ साथ ये जो 6 जिले हैं, इन 6 जिलों में जो धान का जो भंडारण गृह है वो भी सर्वाधिक होता है। इस कारण से इन 6 जिलों में आपके एथेनॉल प्लांट खोले जाने के लिए मंजूरी मिल चुकी है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका बस्तर दशहरा। बस्तर दशहरा हमारे प्रदेश में जो बस्तर दशहरा होता है वो आपके 75 दिनों का होता है। ठीक है, हमारे प्रदेश में जो बस्तर दशहरा का जो आयोजन होता है ये 75 दिनों का होता है, लेकिन इस साल जो बस्तर दशहरा है ये आपका 104, ठीक है, 104 दिनों का होगा। ध्यान से समझिएगा, ये जो हमारे प्रदेश में जो बस्तर दशहरा का आयोजन है ये आपके 612 वर्षों से किया जाता आ रहा है, लेकिन 612 वर्षों में ये पहला साल है कि बस्तर दशहरा का आयोजन 75 दिनों का ना होकर के 104 दिनों का होगा। इसका एक मुख्य कारण है, ध्यान समझिएगा। ये जो आपका इस साल जो इस साल है आपका अश्विन अधिमास, जिसे पुरुषोत्तम मास के नाम से भी जाना जाता है। अश्विन अधिमास या आपका अश्विन अधिक मास, जो हमारे हिंदू कैलेंडर के जो आपके महीने हैं, जैसे चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, कुवार, कार्तिक, अगहन, पौष, तो ये जो आपके हिंदू कैलेंडर के जो आपके महीने हैं, उस महीनों में ये जो आपका अश्विन जो आपका अधिमास है ये 2 महीने का है, ठीक है। इस आपका अश्विन अधिमास के कारण ही है जो आपका नवरात्रि भी इस साल आपका काफी लेट से होगा। पितृपक्ष यानी श्राद्ध का महीना जब आपका खत्म होता है, जब आपका श्राद्ध हमारे प्रदेश में जब आपका पितृपक्ष मनाया जाता है, तो पितृपक्ष के अगले दिन ही आपका नवरात्रि का आयोजन किया जाता है। लेकिन इस अश्विन अधिमास के कारण नवरात्रि भी इस साल विलंब से आएगा, यानी नवरात्रि का जो आपका दिन है वो भी काफी विलंब से आने वाला है। तो ये अश्विन अधिमास यानी ये जो अश्विन का जो महीना है इस साल जो है आपका 2 महीने का होने वाला है। तो इस अश्विन अधिमास से पुरुषोत्तम मास के कारण ही इस बस्तर दशहरा का आयोजन 75 दिनों से ना होकर के 104 दिनों तक होगा। देखिए इसमें क्या है, दशहरे की रस्में एक माह की अवधि बढ़ा दी गई है। जो हमारे बस्तर दशहरे में जो आपकी रस्में होती है उस रस्मों में आपके एक माह की अवधि बढ़ाई गई है। हमारे प्रदेश में आपके 1408 ईस्वी से आपके बस्तर दशहरा का आयोजन होता आ रहा है। जब आपके काकतीय शासक आपके जो पुरुषोत्तम देव है वो आपके जगन्नाथपुरी, ठीक है, जगन्नाथपुरी में आपके भगवान जगन्नाथ के दर्शन के लिए गए थे। वहाँ के आपके भगवान जो आपके जगन्नाथ मंदिर के जो पंडित है उनके द्वारा इन्हें रथपति की उपाधि दी गई थी और वहाँ पर एक रथ भेंट किया गया था और उसी रथ से वो वापस बस्तर आए थे। तब से हमारे प्रदेश में है आपका दशहरा में जो है आपकी रथ यात्रा निकलती है, ठीक है। तो ये बस्तर दशहरा जो है आपके 1408 ईस्वी से आपके काकतीय शासक पुरुषोत्तम देव के शासनकाल से हमारे बस्तर वाले क्षेत्र में मनाया जाता रहा है। देखिए ध्यान समझिएगा, इस बार जो है आपका बस्तर दशहरा ये शुरू होगा आपके 20 जुलाई से। 20 जुलाई से बस्तर दशहरा आपका पाट यात्रा रस्म से शुरू होगा, जो चलेगा आपके 31 अक्टूबर मालवी देवी की विदाई तक, ठीक है। 20 जुलाई से 31 अक्टूबर तक इस आपके बस्तर दशहरा का आयोजन होगा 104 दिनों का। नेक्स्ट समझिए, छत्तीसगढ़ राष्ट्रीय संरक्षित मंदिर, ठीक है, छत्तीसगढ़ राष्ट्रीय संरक्षित मंदिर। देखिए यहां बात क्या हो रही है, आपके मंदिरों की, स्मारकों की बात नहीं हो रही है, केवल मंदिरों की। देखिए हमारे प्रदेश में राष्ट्रीय संरक्षित मंदिरों की संख्या है आपकी 39, ठीक है। हमारे प्रदेश में राष्ट्रीय संरक्षित मंदिरों की संख्या है 39। इस 39 मंदिरों में ये जो मंदिरें हैं ये 7वीं से लेकर के 16वीं शताब्दी के मध्य निर्मित पत्थरों और ईंटों से बनी हुई मंदिरें हैं, ठीक है। हमारे प्रदेश में जो आपके छत्तीसगढ़ में जो राष्ट्रीय संरक्षित जो आपकी मंदिरें हैं उनकी संख्या है आपकी 39। ये जो 39 जो मंदिरें हैं इनका निर्माण 7वीं से 16वीं शताब्दी के मध्य पत्थरों और ईंटों से बने हुए ये मंदिर है, ठीक है। ध्यान समझिएगा, इन आपके 39 मंदिरों में से 19 मंदिर ऐसे हैं जहां पर नियमित पूजा होती है, ठीक है। ये जो राष्ट्रीय संरक्षित जो आपके 39 मंदिरें हैं, इन 39 मंदिरों में से आपके 19 मंदिर ऐसे हैं जहां पे नियमित पूजा होती है, जैसे दंतेश्वरी माता का मंदिर, वहां नियमित पूजा होती है, ठीक है।
तो 19 मंदिर जहां पे नियमित पूजा होती है और इन आपके 39 मंदिरों में से आपके 17 मंदिर ऐसे हैं जो केवल शिव मंदिर है। ठीक है, 39 मंदिरों में से आपके 17 मंदिर ऐसे हैं जो शिव मंदिर है और जो बाकी बचे हुए जो आपके 22 मंदिर है उनमें से आपके दंतेश्वरी माता का मंदिर, विष्णु मंदिर, उसके अलावा बुद्ध मंदिर, ये सारे के सारे बाकी अन्य देवी देवताओं के मंदिर हैं। ठीक है, तो 39 में से 17 जो है आपके मात्र शिव मंदिर है। इन 17 मंदिरों में से 8 जो है आपके शिव मंदिर है, वहां पर नियमित पूजा होती है। देखिए ये आंकड़े अभी सावन का महीना है जिसमें आपके भगवान शिव की पूजा की जाती है, उस समय ये आंकड़े सामने आए हैं। इसमें मेनली हाईलाइट किया गया है आपके शिव मंदिरों को। ठीक है, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है ये 39। ठीक है, हमारे प्रदेश में राष्ट्रीय संरक्षित इमारतें नहीं, केवल मंदिर, मंदिरों की संख्या है आपकी 39। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके तिब्बती मोनेस्ट्री। तिब्बती मोनेस्ट्री ये मौजूद है आपका मैन पार्ट। मोनेस्ट्री का मतलब होता है मंदिर, तिब्बती समुदाय का मंदिर। हमारे प्रदेश में आपका 1962 में हुए भारत चीन युद्ध के बाद बहुत से जो आपके तिब्बती शरणार्थी है उन्हें आपके भारत के ठंडे प्रदेशों में बसाया गया। हमारे प्रदेश में जो आपका ठंडकता वाला जो क्षेत्र है वो है आपका मैन पार्ट। तो मैन पार्ट में इन तिब्बतियों को बसाया गया है। तो इन तिब्बतियों के द्वारा आपके इस मैन पार्ट वाले क्षेत्र में तिब्बतियों का चौथा और सबसे बड़ा, ठीक है, तिब्बतियों का चौथा और सबसे बड़ा मोनेस्ट्री का निर्माण किया गया है। यानी ये एक प्रकार का उनका मंदिर है। मैनपाट वाले क्षेत्र में ऑलरेडी 3 मोनेस्ट्री मौजूद है। ये चौथा मोनेस्ट्री बनाया गया है जो उनके द्वारा बनाया गया अब तक का प्रदेश का सबसे बड़ा तिब्बती मोनेस्ट्री है। देखिए इस मोनेस्ट्री को एक गुरुकुल की तरह इस मोनेस्ट्री को बनाया जा रहा है, गुरुकुल की तरह, ध्यान समझिएगा। यहाँ पर पूजा पाठ के साथ साथ इसे गुरुकुल यानी यहाँ के युवाओं को शिक्षा भी दिया जाएगा और शिक्षा देने के साथ साथ ये जो गुरुकुल में इन्हें पूर्वजों की परंपरा और विरासत से जोड़े रखने से संबंधित यहाँ पे इन्हें जानकारी दी जाएगी। यानी जो तिब्बती जो आपके युवा है, जो आपके यंग जनरेशन है, उन्हें उनके तिब्बती जो पूर्वज है, उनके तिब्बती पूर्वजों से संबंधित जानकारी, उनकी परंपरा और उनकी विरासत से जोड़े रखने के लिए वहां पर एक गुरुकुल भी बनाया जा रहा है उस मोनेस्ट्री में। ठीक है, इस मोनेस्ट्री में आपकी 20 फीट ऊंची बुद्ध की प्रतिमा भी स्थापित की जा रही है। प्रश्न पूछा जाएगा कि ये जो मोनेस्ट्री है ये मोनेस्ट्री किस समुदाय से संबंधित है, बौद्ध, जैन, तिब्बती। तो ध्यान दीजिएगा तिब्बती से। आपका जो तिब्बती समुदाय का सबसे बड़ा मोनेस्ट्री कहां पर स्थित है पूछा जाए तो वो है आपके मैनपाट में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके गोधन न्याय योजना। गोधन न्याय योजना ध्यान समझिएगा, जो गोधन न्याय योजना है ये भी आपके राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत ही आपका ये गोधन न्याय योजना को शामिल किया गया है। देखिए आप में से जिसने भी आपका हाफ ईयरली करंट अफेयर का PDF note purchase किया है वो एक करेक्शन कीजिएगा। मैंने जो आपका राजीव गांधी किसान न्याय योजना है उसमें मिसप्रिंट हुआ है। ठीक है, राजीव गांधी किसान न्याय योजना उसमें आपका लिखाया हुआ है 21 जून, उसे 21 जून से करेक्ट करके उसे कीजिएगा आपका 21 मई।
ठीक है, 21 मई 2020। 21 मई जो है ये आपके राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि है। ठीक है, तो इन राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि में आपका प्रारंभ किया गया है आपका राजीव गांधी किसान न्याय योजना। ठीक है, तो इसे करेक्ट कीजिएगा, बाय मिस्टेक उसमें 21 जून लिखा गया है, उसे 21 मई 2020 कीजिए। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत ही इस गोधन न्याय योजना की शुरुआत, इस गोधन न्याय योजना को शामिल किया गया है। इसकी शुरुआत की जाएगी आपके हरेली से। हरेली जो कि आगामी 20 जुलाई को आपका ये हरेली का पर्व है, हमारे प्रदेश में किसानों का एक महत्वपूर्ण पर्व है। तो ये जो हरेली के दिन से आपका इस गोधन न्याय योजना की शुरुआत की जाएगी। ठीक है, इस गोधन न्याय योजना के अंतर्गत जो गोबर की खरीदी है, गोबर की खरीदी 2 रुपये प्रति किलो की दर से की जाएगी। ठीक है, नोट्स में 1.5 रुपये प्रति किलो, 1.5 रुपये प्रति किलो लिखा हुआ है गोबर की खरीदी, क्योंकि उस समय जो है आपके समिति के द्वारा 1.5 रुपये प्रति किलो की सिफारिश की गई थी। उसे भी अपडेट कीजिएगा कि अब जो है आपके कैबिनेट के द्वारा मुहर लग चुकी है कि गोधन न्याय योजना के अंतर्गत जो गोबर की खरीदी है वो 2 रुपये प्रति किलो की दर से की जाएगी। ठीक है, और इस गोबर से बने हुए जो आपके वर्मी कंपोस्ट यानी जो खाद है उसे 8 रुपये प्रति किलो की दर से बेचा जाएगा। ठीक है, गोबर खरीदी के पश्चात जो आपका वर्मी कंपोस्ट यानी कि जो खाद का निर्माण किया जाएगा उसे 8 रुपये प्रति किलो की दर से आपकी राज्य सरकार बेचेगी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए railway solar plant. Railway solar plant आपका जो भारतीय रेलवे है, भारतीय रेलवे की जो एक आपकी कंपनी है जिसका नाम है आपका railway energy management company limited, इसके द्वारा हमारे प्रदेश के आपके चरोदा भिलाई Durg जिले के चरोदा में आपका 50 मेगावाट का आपका एक सोलर प्लांट का स्थापना किया जा रहा है। ठीक है, solar plant, railway solar plant जो कि चरोदा भिलाई Durg जिले के आपके चरोदा में 50 मेगावाट का railway energy management company limited के द्वारा एक सोलर प्लांट स्थापित किया जा रहा है। इस प्लांट का उपयोग सिग्नल ऑपरेशन में और आपके जो आपका रेलवे है उसके पावर रिचार्ज में किया जाएगा। रेलवे का पावर रिचार्ज यानी जो आपके रेलवे के अंतर्गत जो आपके इलेक्ट्रिकल जो एसेसरीज लगे रहते हैं, जैसे आपका एसी हो गया, ठीक है, एसी हो गया, उसके अलावा जो आपके चार्जिंग पॉइंट्स हो गए, तो उसके लिए जो आपको जो छोटे मोटे जो इलेक्ट्रिसिटी की जो आपकी आवश्यकता होती है रेलवे कोच के अंदर, तो उसके लिए एक प्रकार का पावर रिचार्ज ये प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा, इस 50 मेगावाट का जो रेलवे सोलर प्लांट ये कहाँ स्थापित किया जा रहा है? चरोदा Durg में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका water and MICE tourism. Water and MICE tourism देखिए हमारे प्रदेश में वर्तमान में वाटर टूरिज्म मौजूद है आपके हसदेव बांगो डैम में। हमारे प्रदेश के हसदेव बांगो डैम सतरेंगा कोरबा में आपका वर्तमान में आपका वाटर टूरिज्म मौजूद है। इस वाटर टूरिज्म इसी सतरेंगा के तर्ज पर ही आपके हमारे प्रदेश के 9 वाटर बॉडी जिसके अंतर्गत है आपका Modam Silli, Saroda Dadar, Gangrel dam, Khutaghat dam, Kodar dam, Samoda barrage, Dudhwa जलाशय, घोघा और आपका संजय गांधी। इन 9 वाटर बॉडीज में आपके इस हसदेव बांगो सतरेंगा कोरबा के वाटर टूरिज्म के तर्ज पर इन वाटर बॉडीज को भी वाटर टूरिज्म के रूप में डेवलप किया जाएगा। वाटर टूरिज्म का मतलब वहां पर आपके वाटर से संबंधित खेल यानी एडवेंचरस जो आपके स्पोर्ट्स होते हैं वो वहां पर उस वाटर टूरिज्म में आपका होता है। ध्यान से समझिएगा। तो इस आपका सतरेंगा के जो आपके वाटर टूरिज्म है उसके तर्ज पर इन 9 वाटर बॉडीज में आपका वाटर टूरिज्म विकसित किया जाएगा। ध्यान से समझिए। ये जो आपका बांगो डैम है यानी सतरेंगा हसदेव बांगो जो डैम है, यहाँ पर आपका माइस टूरिज्म भी डेवलप किया जाएगा। माइस टूरिज्म जो कि आपके प्रोफेशनल्स और कंपनी के लिए होती है। देखिए माइस टूरिज्म मतलब जो आपकी कंपनी है, किसी कंपनी में अगर कोई आपका एक कॉन्फ्रेंस का आयोजन करना है, कोई आपके एग्जीबिशन रखना है, ठीक है, किसी प्रकार का सेमिनार रखना है, तो वो सेमिनार का जो आयोजन है वो आपके इस हसदेव बांगो यानी इस सतरेंगा वाले आपके हसदेव बांगो डैम में इस अपने कॉन्फ्रेंस का आयोजन कर सकते हैं, ताकि काम के साथ साथ जो आपके जो कर्मचारी है उस कंपनी के, वो आपके पर्यटन का भी लुत्फ उठा सके, आसपास के जो प्रकृति के माहौल का लुत्फ उठा सके। ये कहलाता है आपका माइस टूरिज्म। ठीक है, काम के साथ आपका पर्यटन का आपका लुत्फ उठाना। ठीक है, तो ये जो आपका बांगो डैम है इसे माइस टूरिज्म के रूप में आपका विकसित किया जा रहा है। नेक्स्ट है आपका माँ महामाया शक्कर कारखाना जो कि स्थित है आपके सूरजपुर जिले में। सूरजपुर जिले के माँ महामाया शक्कर कारखाना, इसके द्वारा आपका 6 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है। ठीक है, एक आपके जो हमारे छत्तीसगढ़ की जो आपकी छत्तीसगढ़ विद्युत वितरण कंपनी है, इसके साथ एक आपका करार हुआ है जिसके अंतर्गत ये जो आपकी महामाया शक्कर कारखाना है ये 6 मेगावाट विद्युत का उत्पादन करके आपके इस छत्तीसगढ़ विद्युत वितरण कंपनी को बेचेगी। ठीक है, तो किस शक्कर कारखाने में आपके 6 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है, तो वो है आपका मां महामाया शक्कर कारखाना सूरजपुर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका देव संस्कृति विश्वविद्यालय। देव संस्कृति विश्वविद्यालय ये मौजूद है आपका सांकरा जिला दुर्ग। ठीक है, सांकरा जिला दुर्ग में मौजूद है आपका देव संस्कृति विश्वविद्यालय। ये हमारे प्रदेश का पहला आध्यात्मिक विश्वविद्यालय है, हमारे प्रदेश का पहला आध्यात्मिक विश्वविद्यालय। इस विश्वविद्यालय के अंतर्गत मानव चेतना, yoga, alternative therapy, theology, psychology जैसे कोर्स में इसमें डिप्लोमा दिया जाएगा। देखिए कोर्स क्या क्या है, मानव चेतना, yoga, alternative therapy, theology, psychology, इन सभी जो आपके कोर्स है इसमें डिप्लोमा दिया जाएगा। साथ ही साथ आपका जो आपके इस आध्यात्मिक जो आपकी यूनिवर्सिटी है इसमें आपके सत्संग का आयोजन किया जाएगा, पूजा पाठ का आयोजन किया जाएगा। तो ये हमारे प्रदेश की एक आपकी आध्यात्मिक यूनिवर्सिटी, आध्यात्मिक विश्वविद्यालय है, प्रदेश की पहली आपकी आध्यात्मिक यूनिवर्सिटी कहाँ है? सांकरा दुर्ग में, जिसका नाम क्या है? देव संस्कृति विश्वविद्यालय। ठीक है, इसमें अभी इस यूनिवर्सिटी में इस साल अभी प्रवेश प्रारंभ हो रहा है। ठीक है, अभी शुरू हुआ नहीं है प्रवेश प्रारंभ। इस यूनिवर्सिटी में प्रवेश, छात्रों के प्रवेश की अनुमति मिली है। ठीक है, तो ये है आपका देव संस्कृति विश्वविद्यालय।
तो आज का वीडियो हम यहीं एंड करते हैं। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।